हेलो, मैं हूं Karan Bajaj. मेरी लाइफ में एक सबसे बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन जो आया वो इससे आया कि मेरी एक spiritual journey स्टार्ट हुई आज से 10 साल पहले। इन 10 सालों में मैं जितना प्रोग्रेस करना चाहता था स्पिरिचुअली वो मैं नहीं कर पाया, पर लाइफ का हर अदर एस्पेक्ट, चाहे वो मेरा करियर हो या फिर मेरा क्रिएटिविटी हो राइटिंग के थ्रू या फिर मेरी पर्सनल लाइफ हो, वो ट्रांसफॉर्म हो गया जब से एक स्पिरिचुअल क्वेस्ट स्टार्ट हुआ। तो क्या होती है एक spiritual journey और कैसे आज आप अपनी स्टार्ट कर सकते हैं, वो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से शेयर करूंगा। आपकी spiritual journey एक क्लासिक Hero's Journey के प्रोटोटाइप को फॉलो करेगी। आप एक कंफर्टेबल नोन वर्ल्ड में हैं, आपको एक कॉल आएगा, एक स्पिरिचुअल कॉल आएगा, आप उस कॉल सुनेंगे, मेंटर से गाइड होंगे और एक अननोन वर्ल्ड में एंटर करेंगे। फिर एक उस अननोन वर्ल्ड में काफ़ी चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। आप उस चैलेंजेस से बाहर निकलेंगे एक आइडिया लेके, एक गिफ्ट लेके, जिससे आप भी ट्रांसफॉर्म होंगे और आपके अराउंड लोग भी ट्रांसफॉर्म होंगे। तो ये क्लासिक Hero's Journey का प्रोटोटाइप है और आपकी spiritual journey भी एग्जैक्टली ये जर्नी फॉलो करेगी। पहला स्टेप, एक कॉल टू एडवेंचर। आपके लाइफ में कुछ ऐसा इवेंट होगा जिससे आपका जो स्पिरिचुअल कॉल है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। सो फॉर एग्जाम्पल, मेरा काफ़ी इंटरेस्ट था ईस्टर्न फिलोसफी में, मैं थोड़ा सा गीता पढ़ता था, थोड़ा सा उपनिषद्स पढ़ता था, पर एज थर्टी पे जब मैं था और मेरी मदर की एज अबाउट फिफ्टी फाइव थी, तो उनको कैंसर हुआ और उसके अगले दो साल में उनका जो डिक्लाइन था बॉडी का वो बहुत ज़्यादा रैपिड हुआ फिर उनकी डेथ से पहले। एंड मैं इन दो साल उनके साथ था और मैंने देखा कि कैसे बॉडी का डिस्ट्रक्शन और डिक्लाइन होता है। एंड मेरे दिमाग में जो स्पिरिचुअल क्वेश्चंस थे कि क्यों होता है ये फिजिकल बॉडी का डिक्लाइन, क्या है मीनिंग लाइफ का, वो बहुत ज़्यादा अर्जेंट और इंपॉर्टेंट हो गए। और उस टाइम पे मुझे लगने लगा कि जो मेरा कॉर्पोरेट जॉब था, मैं यूएस में था, न्यूयॉर्क में था, मुझे लग रहा कि ये बहुत ज़्यादा सुपरफिशियल लाइफ है कि मैं एक जॉब में जाता हूँ, वापस आता हूँ और मुझे रियल मीनिंग लाइफ का पता करना है। एंड ये एक क्वेश्चन था ऐसा कि मुझे एक मिस्टिकल इंसाइट चाहिए थी। मेरा जो पुल था Meditation और स्पिरिचुअलिटी के लिए वो ये वाला पुल नहीं था कि मुझे अपनी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव करनी है काम में, बट कि एक mystical insight into nature of life क्या है, उसका मीनिंग क्या है, ये एक पुल था जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और अर्जेंट हो गया। तो मेरा लर्निंग है कि अगर आपकी लाइफ में ऐसा कुछ इवेंट हुआ जिससे आपका स्पिरिचुअल कॉल बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुआ, तो उसको इग्नोर मत कीजिए, उसको परस्यू कीजिए, because उस परस्यूट में आपका ट्रांसफॉर्मेशन होगा। Step two, meeting a mentor. जब आपको एक स्पिरिचुअल कॉल सुनाई देगा तो आपका फर्स्ट रिएक्शन ये होगा कि आपको एक गाइड चाहिए इस पाथ पर। मैंने उस टाइम पर काफ़ी मॉडर्न गुरुज के वीडियोस वगैरह देखे, पर वो जो अंदर से कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट मुझे आता था बुद्धा की बुक्स पढ़ के या फिर उपनिषद्स पढ़ के, वो मुझे किसी भी मॉडर्न गुरुज पे आया नहीं। और पर्सनली भी मैं थोड़े इंडिपेंडेंट नेचर का हूँ तो मैं पूरी तरह ट्रस्ट नहीं कर पाया किसी को, इसलिए मैंने एंशिएंट बुक्स बहुत ज़्यादा पढ़ी इस पीरियड में। एंड मैंने देखा कि ये तीन कैटेगरीज में थी। फर्स्ट, जिसको मैं कहता हूँ एक पेरिनियल टेक्स्ट, मैंने सारे रिलीजन्स की थोड़ी बुक्स पढ़ी और मैंने देखा कि बहुत कॉमन रूल्स थे। हिंदुइज्म में गीता और उपनिषद्स, बुद्धिज्म में धम्मपद, ज्यूइश में मैंने कबाला के ऊपर थोड़ा पढ़ा, क्रिश्चियनिटी के थोड़े बुक्स पढ़े और मैंने देखा कि बहुत कॉमन इंसाइट्स थी इसके अंदर about selflessness and love, and थोड़े से कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने स्टार्ट हुए। दूसरी कैटेगरी वेदांता, जब मैंने ओरिजिनल स्कैन करा बुक्स का तो मुझे वेदांता की तरफ एक पर्सनल पुल आया, मैंने उसके अंदर बहुत ज़्यादा डीप किया और खूब बुक्स पढ़ी। एंड तीसरा बुद्धिज़्म, बुद्धिज़्म के अंदर अगेन मेरा इंटरेस्ट आया एक ओरिजिनल स्कैन में और वहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा डीप डाइव करा। अगर आपका इंटरेस्ट है जानने के लिए कि मेरे लिए कौन सी बुक्स सबसे ज़्यादा फॉर्मेटिव रही इन तीन कैटेगरीज में, पेरिनल टेक्स्ट जिसके अंदर एक गोल्डन रूल है और वेदांता और बुद्धिज़्म, तो मुझे कमेंट्स में लिखिए ताकि मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। तीसरा स्टेप आपकी हीरोज जर्नी का, क्रॉसिंग द थ्रेशोल्ड। जब मैंने ये बुक्स पढ़ी तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो स्पिरिचुअल क्वेस्ट है ये बहुत एक डीप मीनिंगफुल एक्टिविटी है। इसको आप एक सैम्पलिंग की तरह नहीं ट्रीट कर सकते कि तीन दिन कोई योगा रिट्रीट करा, एक हफ्ता कोई मेडिटेशन रिट्रीट करा। तब मैंने डिसाइड करा कि अपना कॉर्पोरेट जॉब छोड़कर मैं एक साल फुल टाइम एक स्पिरिचुअल क्वेस्ट पे जाऊंगा और उसको मैंने तीन हिस्सों में ब्रेक करा। चार महीने Europe to India by road, चार महीने इंडिया में जाके योगा और मेडिटेशन में डीप डाइव, और चार महीने उसके बाद मैं लिखूंगा अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में ताकि मैं भी रिफ्लेक्ट कर पाऊँ उन पर और लोग भी पढ़ सकें और उनका फ़ायदा हो। तो मैंने तीन स्टेप्स में ये जर्नी ब्रेक डाउन करी। तो पहले Europe to India by road मैंने एक कॉन्सेप्ट फॉलो करा जिसको स्टॉइसिज्म में कहते हैं विलफुल पॉवर्टी, कि आप अपने आप को ट्रेन करें कि कितने कम मटेरियल रिसोर्सेज के साथ आप रह सकते हैं ताकि आप अपने स्पिरिट से क्लोजर आएँ और आपको एक डीप रियलाइजेशन भी आए कि लाइफ में खुश रहने के लिए बहुत कम चीज़ें चाहिए होती हैं। तो Europe to India by road मैंने डिसाइड करा कि बैकपैकिंग करूंगा एंड सिर्फ एक बैकपैक लेके से एकदम चीपेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट जैसे कि buses, trains, boats etcetera and cheapest जगहों पे रहना जैसे कि हॉस्टल्स में, उससे मैंने एक तरीके से एक्सपीरियंस करा एक विलफुल पॉवर्टी की फीलिंग कि कितने कम मटेरियल रिसोर्सेज चाहिए खुश रहने के लिए। तो ये फर्स्ट पार्ट था जर्नी का। फिर चार महीने इंडिया में शिवानंदा योगा आश्रम में मैंने डीप डाइव करा योगा टीचर्स ट्रेनिंग में और उसके बाद back to back Buddhist Vipassana meditation करा इंडिया में। और उसके बाद चार महीने मैंने अपनी बुक लिखी जिसके अंदर कैप्चर करने की कोशिश करी अपनी लर्निंग्स, द सीकर। एंड मेरा ये लर्निंग है इस पूरे एक्सपीरियंस से कि अगर आपको एक मौका मिल सके तो अगर आप एक स्पिरिचुअल क्वेस्ट पे जाएं तो कोशिश कीजिए कि आप एक, दो या तीन महीने फुल टाइम उसको एक्सपीरियंस कीजिए वर्सेस सालों तक इधर उधर सैम्पलिंग करने के। Step four, challenges, death and rebirth. मैंने ये देखा कि जितने टफ आपके एक्सपीरियंसेस होंगे इस पाथ पर, उतना आपका सेल्फ डिसिप्लिन बढ़ेगा, उतना आपका पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन होगा। सो फॉर एग्जाम्पल, जब योगा टीचर्स ट्रेनिंग करा हम लोग ने शिवानंदा आश्रम में मदुराई में, तो वहाँ पर जो स्केड्यूल था वो बहुत ज़्यादा रिगरस था। सुबह पाँच बजे से लेकर रात के दस बजे तक सिर्फ योगा होता था, six days a week, attendance compulsory था, हर एक इवेंट आपको जो था दिन में वो अटेंड करना होता था योगा टीचर्स ट्रेनिंग के लिए। तो सुबह पाँच बजे उठते ही मेडिटेशन एक घंटे के लिए, फिर सत्संग, उसके बाद आठ से दस पहला योगा आसना का क्लास, उसके बाद आश्रम में कर्म योगा जहाँ पर बाथरूम्स को साफ करना होता था या आश्रम के फ्लोर को स्वीप करना होता था।
उसके बाद योगा थ्योरी का क्लास, भगवत गीता का क्लास, फिर उसके बाद एक और योगा एनाटमी का क्लास फॉर टू आवर्स, उसके बाद Meditation, डिनर, ऐसे करके सुबह पाँच बजे से लेकर रात के दस बजे तक स्केड्यूल कंप्लीटली पैक्ड होता था six days a week. And मैंने देखा कि ये एंटायर पीरियड के बाद, four to six weeks period के बाद एकदम एक स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन आया, मेंटल सेल्फ डिसिप्लिन बढ़ा एंड बॉडी वाइज भी मेरा डाइट कंप्लीटली चेंज हो गया, बॉडी की कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो गई एंड अगले दस साल तक मैंने वही प्रिंसिपल्स फॉलो करे बॉडी और डाइट के लिए। तो इस बात के अंदर जितने टफ आपके एक्सपीरियंसेस आप चूज करेंगे उतना आपका ट्रांसफॉर्मेशन होगा। चाहे आप योगा चूज करें या फिर विपासना Meditation करें या फिर कुंग फू सीखें चाइना में, सब पाथ्स का यही प्रिंसिपल है कि टफ एक्सपीरियंसेस के थ्रू आपका बॉडी और माइंड मोल्ड होगा स्पिरिचुअल पाथ के लिए रेडी रहने के लिए। Step 5, transformation. मैं जब निकला था अपने स्पिरिचुअल क्वेस्ट में, मुझे लग रहा था कि मुझे एक mystical insight into the nature of reality मिलेगा, वो मैंने पिछले दस सालों में कभी एक्सपीरियंस नहीं करा। तो एक तरीके से मेरा जो स्पिरिचुअल गोल था वो फुलफिल नहीं हुआ, बट मटेरियली मैंने देखा कि हर पार्ट ऑफ लाइफ ट्रांसफॉर्म हो गया। क्योंकि फॉर एग्जाम्पल मेरा डाइट चेंज हो गया, मैं कंप्लीटली वेजिटेरियन बन गया, Meditation का हैबिट हर रोज़ two times a day, yoga का एक independent practice, diet, meditation, yoga के साथ साथ डेली रीडिंग का एक्टिविटी, स्पिरिचुअल रीडिंग का एक्टिविटी, उससे मैंने देखा कि एनर्जी लेवल्स बहुत ज़्यादा हाई रहे मेरे। एंड मैं ये सोच के गया था कि ये जो एक साल मैं ऑफ ले रहा हूँ अपने करियर से स्पिरिचुअल क्वेस्ट के लिए, वो मेरे करियर को डिस्ट्रक्ट कर देगा। मुझे भी लोग यही बोल रहे थे, बट एक तरीके से वापस आके मेरा करियर एक्सेलरेट हुआ, चाहे वो डिस्कवरी का हेड बना, StartUps करा, हर वे में मेरा करियर एक्सेलरेट हुआ क्योंकि एनर्जी लेवल्स और थॉट्स पे मेरा इतना मास्टरी आया एक साल के स्पिरिचुअल क्वेस्ट में। तो मेरा लर्निंग ये है कि आपको इस बात पे निकलना चाहिए, आपका ट्रांसफॉर्मेशन गारंटीड है। शायद उस वेक्टर्स पे नहीं हो जो आप सोच के गए हैं, पर किसी ना किसी वेक्टर में आपका ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होगा और उससे आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा अहेड प्रोग्रेस होगी। सिक्स्थ और फाइनल स्टेप आपके हीरोज जर्नी पे, return with a gift to the world. Now जब मैं वापस आया स्पिरिचुअल क्वेस्ट से, मेरा इतना प्रोग्रेस नहीं हुआ था, नॉर पिछले दस साल में इतना प्रोग्रेस हुआ है कि मैं उतना इंपैक्ट ला पाऊँ वर्ल्ड में शेयर करके। होपफुली एक और कॉल आएगा, उसमें ज़्यादा इंपैक्ट होगा। पर जितना भी थोड़ा बहुत मैं सीखा था वो मैंने अपनी बुक के थ्रू, द सीकर के थ्रू कम्युनिकेट करा, अपने ब्लॉग के थ्रू कम्युनिकेट करा और उससे होपफुली लोगों का थोड़ा फ़ायदा हुआ। एंड लर्निंग मेरा ये है कि जब आप इस क्वेस्ट से वापस आएंगे तो रिटर्न एंड क्रिएट समथिंग, उससे आपकी भी लर्निंग्स बहुत ज़्यादा कॉन्क्रीट होंगी और लोगों का भी फ़ायदा होगा और उससे आपकी एक तरीके से जर्नी कंप्लीट होगी। तो ये आपकी spiritual journey का एक कॉन्स्ट्रक्ट है, कॉल टू एडवेंचर से लेके रिटर्न तक। एंड रास्ते में आपको मेंटर्स मिलेंगे, चैलेंजेस मिलेंगे और आपका ट्रांसफॉर्मेशन होगा। कमेंट्स में मुझे बताइए कि क्या आपने कॉल टू एडवेंचर सुना है एंड क्यों आपने रिसीव करा या नहीं रिसीव करा। और अगर आपका कोई भी इंटरेस्ट है spiritual journey में, मेरे पर्सनल क्वेस्ट में, चाहे वो बुक्स जिसने मुझे सबसे ज़्यादा शेप करा, या फिर कहाँ हम लोग ने योगा टीचर्स ट्रेनिंग करा और विपासना Meditation करा, और कहाँ मैंने राइटर्स रिट्रीट में एक बुक कंप्लीट करी पोर्चुगल में, तो मुझे लिखिए कमेंट्स में ताकि मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। और अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल था तो ये video on how to start meditation ये भी बहुत यूजफुल रहेगा। मैं हूँ Karan and I will see you in the next video.